सो हेलो है नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर मैं हूँ आपका दोस्त नवीन और आप देख रहे है टेक इंफो आज बाले इस वीडियो के एंदर में आपको बताने वाल हूँ मेंस Youmayima पर नए नए अपडेट्स लाता रहता है आज हम किस अपडेट की बात करने वाले है देखिए क्याज जब आप अपडेट के पर क्लिक करते है यहां से मैं एक पिक ले मैं जश्ट इसको select कर लेता हूँ, done कर देता हूँ, save changes कर देता हूँ, उसके बाद गाईज मुझे यहाँ पर next पर click करना होगा, थोड़ा wait करने के बाद, मैं next पर click कर लेता हूँ, तो मुझे इस तरह के sticker देखने को मिल जाते हैं, अगर मैं इन में किसी को use करना चाहता हूँ, तो गाईज, यहाँ से मैं उसको कर पाऊँगा, देखिए मैं यह वाला sticker ले लेता हूँ, इसको मैं यहाँ पर use कर सकता हूँ, अगर आप चाहते हैं इन stickers का use करना है, तो गाईज, आपको किस परकार से कर पाऊँगे, तो गाइज बहुत से लोगों को तो अपना Instagram अपडेट करने के बाद यह वाले sticker यहाँ पर मिल रहे हैं लेकिन काइज काफी लोगों को यह वाला stickers यहाँ पर यूज करने का options नहीं मिल रहा तो अगर आपको भी face हो रही है इस प्रकार की problem आपको भी show नहीं हो रहा है इस प्रकार यह sticker तो आप किस प्रकार से अपने accounts के अंदर इस sticker को ला पाओगे वो सब मापको इस video के अंदर completely बताने वाला हूँ तो चलिए गाईज शुरू कर लेते हैं देखे गाईज हमारा एक और account है उस पर हम switch कर जाते हैं यहाँ पर भी मैं आपको दिखा देता हूँ मुझे यहाँ पर वो वाला sticker नहीं मिला है उसके बाद आपको यहाँ search bar में search कर देना है Instagram जैसे आप यहाँ पर Instagram सर्च करेंगे तो Instagram आपके सामने आ जाएगा आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कि आपका Instagram अपडेट है या नहीं अगर आपके Instagram में यहाँ पर अपडेट वाली option आती है तो आपको अपने Instagram को पहले अपडेट कर लेना है उसके बाद आपको Instagram पर क्लिक कर देना है फिर आपको नीचे एक तरफ थोड़ा scroll कर लेना है developer contact के नीचे आपको एक option देखने को मिलेगा बीटा प्रोग्राम का तो यहाँ पर यह लिव लिखा हुआ है learn more के बगल में यहाँ पर आपको join वाला button देखने को मिल जाएगा आपको उस पर क्लिक कर लेना है जिसके बाद गाईज आप Instagram के बीटा प्रोग्राम को join कर लेंगे इससे क्या होता है Instagram का जो नया नया update आता है उसको आप सबसे पहले यूज कर पाओगे यह कर लेने के बाद गाईज आपको बिल्कुल ही back आ जाना है और देख लेना है आपके Instagram पर आपको यह sticker मिल जाता है या अगर नहीं मिलता है तो आपको जो आपका Instagram ID है उसको open कर लेना है और इस वाले section में आना है और sticker पर क्लिक कर देना है और इसका स्क्रीम सोट आपको लेना है यह लेने के बाद गाईज आपको बिल्कुल ही back आ जाना है इसको यहां से कर देना है आपको डिश्कार्ड और उसके बाद आपको bottom पर जो आपकी profile picture होती है इस पर क्लिक कर देना है फिर three lines पर क्लिक करना है setting पर tap करना है उसके बाद आपको help पर क्लिक कर देना है तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, आपको रिपोटे प्रोबलम पर क्लिक करना है, अगेन रिपोटे प्रोबलम पर क्लिक करना है, तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, आपको यहाँ पर जो भी आपकी यह प्रोबलम है, श्टिकर से रिले उसको यहाँ पर attach कर देना है और आपको submit पर click कर देना है जिसके बाद आपके सामने ये pop up आ जाएगा आपको turn on shake पर click कर देना है जिससे जो आपकी problem है Instagram team का पास पहुंच जाएगी और within 72 hours से लेकर 1 week तक आपकी जो problem है इसको solve कर दिया जाएगा और आपको जल्दी से जल्द है जाएगा तो आपकेर